Hello dear students, तो finally CBSC ने आप सब students के लिए आपका class 10th and 12th का final board exam का date sheet release कर दिया है तो आज की इस video में हम आपका board exam का date sheet discuss करेंगे, कौन से subject का exam आपका कौन से date को होगा, exam के timings क्या होगी इन सब के बारे में आज की इस video में हम detail में discuss करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं तो यहाँ पर especially मैं class 10th के students के लिए date sheet discuss कर रहा हूँ, अगर आप class 12th के student हैं तो CBSC के official website पर जाकर वहाँ से आप class 12th का अपना date sheet download कर सकते हैं तो यह जो date sheet है यह आपका class 10th के students के लिए है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो आपका exam start हो रहा है, board exam, वो आपका 15th of February से start हो रहा है और 15th of February को कौन-कौन से subject का exam है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं subjects, painting, rai, grang, tamang, shepra यह सारे छोटे-मोटे subjects हैं, जो कि कई सारे students के पास, थोड़े से students के पास होता है, काफी सारे students के पास नहीं होता यह जितने भी subject हैं, इन में से, तो अगर आपके पास painting subject है, तो आपका timing यह आप देख सकते हैं, सुबर के 10.30 से लेकर, afternoon में 12.30 तक, यानि कि 2 hours का आपका exam होगा 15th of February से, तो अब आपको अच्छे से लग जाना है अपने board exam के लिए, इसके बाद next जो आपका exam है, वो आपका है 16th of February को, चिके, और इस दिन, इस date को यह सारे subjects का exam है, अगर आपके पास इन में से कोई subject है, तो आपका exam 16th of February को होगा, चिके, और exam के timing यह आप देख सकते हैं तो वीडियो को pause करके आप यह देख लेना कि इन में से अगर आपके पास कोई subject है, तो आपका exam 16th of February को होगा, चिके, वैसे भी यह जो date sheet का PDF है, यह मैं आपको telegram group पर send कर दूँगा, वहाँ से आप download करके, इस date sheet को और अच्छे से आप देख सकते हैं, तो अगर आपने telegram group join नहीं किया है, तो join कर लेना, link मैं आपको इस वीडियो के description box में दे दूँगा, वहाँ पर click करके आप join कर सकते हैं, और इस date sheet को download कर सकते हैं, इसके बाद अगला आपका 17th February को है, जो कि यह सारे subjects हैं, तो इनको भी आप देख सकते हैं, जो main main subject का exam है, किस date को है, वो मैं यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं, संस्कृत, तो संस्कृत का exam आपका 19th of February, यानि 19th February को आपका संस्कृत का exam होगा, और timing यहाँ पर आप देख सकते हैं, 10.30 से लेकर 1.30 तक है, यानि कि 3 hours का आपका exam होगा, इसके बाद next आगे का यह आप देख सकते हैं, अगर इ यहाँ पर उर्दु हो गया, तमिल हो गया, तेलगू, इन में से कोई subject अगर आपके पास है, तो आपका exam 20 फरवरी को होगा, 20 तारीक को, 20 फरवरी को, इसके बाद next आपका main subject है हिंदी, हिंदी का exam आपका 21st फरवरी, यानि 21 फरवरी को आपका हिंदी का exam होगा, और इसके बा इसके बाद next आपका देख सकते हैं यह सारे subjects हैं, जिनका exam 24th फरवरी को है, इसके बाद main अगला जो आपका subject है, जो की है English, तो इंगलिश का exam आपका 26th फरवरी को है, यानि कि English का exam आपका कब है, 26 फरवरी को, इसके बाद अगला इन में से कोई subject है, आपका तो यह रह और इसके बाद अगला जो आपका main subject है जो की है science तो science का exam आपका second march को है यानि दो march को ठीक है इसके बाद ये सारे subjects हैं इन में से अगर आपके पास कोई subject है तो आपका exam fourth march को होगा और इसके बाद अगर इन में से कोई subject आपके पास है तो आपका exam 5th March को होगा इसके बाद next main subject है आपका social science तो social science का exam यानि SST का exam आपका 7th March को होगा चीके और इसके बाद मेरा और आप सब का favorite subject जो की है maths तो maths का exam आपका 11th of March को होगा चीके तो यह हो गया आपका इसके बाद last जो की यह सारे subjects है तो इन में से कोई subject अगर आपके पास है तो आपका exam 13th of March को होगा तो यह सारा पूरा date sheet मैंने आपके सामने discuss कर दिया है I hope आपको सब कुछ clear हो गया कौन से date को आपका कौन से subject का exam है इसके अलावा channel पर पूरा syllabus complete करा दिया गया है और आने वाले दिनों में पूरा जितने भी CBC के sample papers है इसके अलावा extra sample papers इसके अलावा pyqs और इसके अलावा जितने भी other practice papers है वो सब channel पर आपके लिए पूरा complete video बना कर solve कराया जाएगा तो इसलिए channel को subscribe करके रखना और video को like कर देना अपने दोस्तों के साथ भी share करना तो मिलते हैं next video में